आज मा जे बतावन जाना देछो तेसले मेरो आफने जीवन मा धेरै परिवर्तन ले आएको थियो तेती बेला को कुरा हो जबमा प्लस्टू मा पढ़ते हैं हमिले फिजिक्स मा इस्पीड आफ लाइट पढ़नू पढ़ते हो अर्थात प्रकास को गती तेती बेला HC बर्मा को कंसेट्ट्स अफ फिजिक्स मला याद छा आमरो रिफ्रेंस बूक होने कर थियो तेसमा HC बर्मा ले बेद को यवटा मंत्र बाट प्रकास को गती को निरुपन गरेका थि रतियो पडेर मा एकदम आश्चर ने चकीद भाएं अतिन्त प्रभावित भाएं एक बेद मा इस्तो कुराप लिखिये को छा रीख बेद को पहीलो मंडल रीख बेद यहार ले सुन्नू भायोला रीख बेद यजुर बेद अथर्व बेद साम बेद इसको बारे मा मा पछी बताओने छू रीख बेद को पहीलो मंडल को पचासों सुप्त को चौथो मंत्र मा सुर्य भगवान को प्रसम सागर ये को छा रीख बेद बन्द छा तरणीर विश्व दर्शतो जोतिस कृदसी सुर्य विश्व मा भासी रोचनम रीख बेद येक पचास चार येसको भास्य गर्ने क्रम मा महर्शी सायन चौधों सतावदिका संत अनों छा वहाले रीख बेद को भास्य गर्न बैको थियो भास्य को अर्थवो टिका या ब्याख्या कॉमेंटरी आजपनी वहाले लेखनु बैको रीख बेद को भास्य उपलब्त चा वहालाई स्रीमत सायना चारे पनी भनेंचा श्री सायना चारे जिले उक्त मंत्र को भास्य गर्ने क्रम्मा लेखनु बैयो योजनानाम सहस्रे द्वै सहस्रे बने को हजार योजनानाम सहस्रे द्वै द्वै हजार द्वै सते द्वै सहे द्वै च योजने अर्थात द्वै हजार द्वै से द्वै योजन योजनानाम सहस्रे द्वै द्वै सते द्वै च योजने एकेन निमिशार धेन क्रममाण नमोस्तु ते एसमा भनियो म सुर्य भगवानलाई नमस्कार गर्दचु जसको गति आधा निमेश मा 222 योजन छा एसरी वाहाले लेखनू बयको उक्तस्लोक अनुशार प्रकासको गति कति बयो 222 योजन प्रति आधा निमेश ध्यान दिनुस पहरी कति भयों? 2022 222 योजन प्रति आधा निमेज अब यो 2022 222 योजन आधा निमेज बनेरा आमी केपनी बुझदेनु किना कि आमी लाइ योजन र निमेज को अभिभास नहीं छाई न एधी कसाईले काटपांडू बाट पोखरा सोर योजन टाड़ा चा वने बने बने आमी बुझ देने हुनी आमीला इते किलोमीटर मा बननु पर चा 200 किलोमीटर टाड़ा चा ठीक उसे बने आमी सबेबंदा पहला योजन बने को कती हो र निमेश बने को कती हो एस बारे पर दा योजन को बारे मा अलग अलग प्रसंग मा अहिले को यासाई योनिट्स अनुसार 12 देखी 15 किलोमीटर सम्मको दूरी जराउनों को लागी एक योजन को प्रयोक गरे को पाईन चा र प्रख्यात गडितिग्य काउटिले को अर्थ सास्त्र अनुसार एक योजन मा बा योजन को मान योजन वन्नाले कती बायो 12 दस्मलब 3 किलोमीटर अब निमेश को बारे मा पनी बुझों यहनुस समय को गणना स्रिमत भागवत विश्नू पुराण महाबारत आधी ग्रंथारुमा उल्लेक करे को पाईन चा इस सबै सास्त्रमा हमरो आखा को परेला जर्नको जती समय लाग छा तेती समय जनावनको लागी एक निमेश को प्रयोग गरिये को छा अलग-अलग प्रयोजन का लागी अलग-अलग गणना प्रणाली छा मनुस्मृतिको पहिलो अध्यायको 64 मंत्र अनुसार निमेशा दसचास्टव चा दसचास्टव बनाले 10-8-18 निमेशा दसचास्टव चास्था एक कास्था वयो अठार निमेश को निमेशा दसचास्टव चास्था त्रिम्सत्तु तह कला तीस कास्था को एक कला वयो त्रिम्सत कला मुहुरत तीस कला को एक मुहुरत वयो स्यादहो रात्रम तुतावत तेती नहीं मुहुरत को एक दिन रात वयो ध्यान दिनोंस मा फेरी बताऊँच एक पटक 18 निमेज को एक कास्था 30 कास्था को एक कला 30 कला को एक मुहुरत एवं 30 मुहूरत को एक दिन रात भयो एसरी एक दिन रातमा 18 गुणा 30 गुणा 30 गुणा 30 गरेर 4,6,000 निमेज हुनुछ अब हामिला एक दिन रात मा कती सेकेंड चा त्योंता था चा? कती चा? 24 गुना 60 गुना 60 गरेर 86,400 सेकेंड एक दिन रात मा उंचा एसरी एक निमेश बनेको 86,400 से सेकेंड भागा कती बनेको? 4,86,000 अर्थात सुन्ना दस्मलब 1777 सेकेंड बनेको कती बनेको चा? आधा निमेश बनेको कती बनेको? स्रीमत साडा चारे जी अनुशार प्रकास को कती कती थियो? आधा निमेश मा दुई हजार दुई से दुई योजन अर्थात दुई हजार दुई से दुई गुना 12 दस्मलब 3 भागा सुन्ना दस्मलब सुन्ना आठ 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 नौ बराबर कती आयो? फेरी इसाब गर्नुश 22 से दुई गुना 12 दस्मलब 3 भागा सुन्ना दस्मलब सुन्ना आठ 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 नौ बराबर कती आयो? 3 into 10 to the power 8 मिटर पर सेकेंड अब सोचनुस्ता? मनन गरनुस्ता एक्सिन? हमरो वेद प्रकास को गती हुंचा भनेर सर्वप्रतम सन सोरसे पचत्तरमा डेन्मार्क का रोमर ले पत्ता लगाये तेस अगेका अधिकांक सपास्चात्य बैगानिक अरू प्रकास को अनन्त गती उंचा बन्थे अर्थात इन्फाइनाइट भेलोसिटी आफ लाइट जर्मनी का प्रख्यात बैगानिक केपलर समेट एही मान्थे एनुस मैले एस प्रवचन श्रिंखलामा बेद सास्त्रमा भैका बैग्यानिक रहस्य अरू तत्त्य अरू एसकारण प्रस्तुत गर देछू ताकी भविष्यमा जवमा प्रवचन को क्रम्मा वेद सास्त्र बाट प्रमार दिनेचू तेती बेला यहां अरू को तेस्प्रती अगाद स्रद्धा होनेचा मान्नू होनेचा ए बेदले वनेको बेद मा लेखियेको छा विश्वास होंच वेद सास्त्र को बाणिमा अस्तु अन्य विशेयारू अरको प्रावजनमा प्रस्तोद गारी नेचा भगवान श्री पशुपती ना थेकी जेचे